हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 historiography इतिहास लेखन का एक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है चीन का इतिहास लेखन या चीनी इतिहास लेखन। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैंने इससे पहले भी कई सारे टॉपिक्स करवा चुका हूँ MA History के MHI-03 का, पर कुछ टॉपिक्स मैंने छोड़ रखे थे, मैं करवा नहीं पाया था। तो काफ़ी सारे Students के मैसेज आ रहे थे कि सर कुछ टॉपिक्स को करवा दो। मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स मैं आपका कवर कर सकूँ। तो आज के इस वीडियो के अंदर में हम चीन का इतिहास लेखन के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले कुछ सजेशन मैं देना चाहूँगा आप सभी Students को। सजेशन ये रहेगा कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, चाहे आप MA History के पार्ट वन में हो चाहे पार्ट टू में हो, MHI-01 से लेकर MHI-010 तक के सभी चैप्टर्स की, सभी सब्जेक्ट्स की वीडियो बनी हुई है The E Nub के ऊपर में, उसको ज़रूर देखें, आपको उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। और सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट आपको करेगा, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो है, उसको ज़रूर देखें, उससे आपको ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो मिल जाएगी आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो मिल जाएगी, तो उसको भी ज़रूर देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। चलिए यहाँ पे हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जब हम बात करते हैं इतिहास लेखन, तो यहाँ पे इतिहास लेखन में खास क्या है, तो हम यहाँ पे बात करने वाले चीन के इतिहास लेखन की। तो क्या भारत का भी इतिहास लेखन है अपना? तो हाँ, बिल्कुल सही बात है, भारत का भी इतिहास लेखन है। तो भारत का इतिहास लेखन है किस प्रकार का, इसके बारे में थोड़ा सा स्टार्टिंग में समझते हैं। देखो, अगर हम बात करते हैं कि भारतीय इतिहास लेखन किस प्रकार का है, तो भारत में कोई एक इंडिविजुअल पर्सन के द्वारा नहीं लिखा गया किसी तरह का इतिहास। जैसे यहाँ पे बात करते हैं प्रोफेसर लातूरे थेंगे, ठीक है, और भी यहाँ पे कई सारे नाम है जो चीनी नाम है, ये सारे इन्होंने कहीं ना कहीं इतिहास लेखन का कार्य किया, इन्होंने इतिहास लिखा अपने चीन का। पर भारत के अंदर में ये चीज़ें नहीं देखने के लिए मिलती हैं। भारतीय इतिहास लेखन जो है प्राचीन जो साक्ष्य मिले हैं, जो प्रमाण मिले, उसके ऊपर आधारित है, प्राचीन ग्रंथों के ऊपर में आधारित है। किस प्रकार के ग्रंथ? जैसे रामायण हो गया आपका, ठीक है, महाभारत हो गया आपका, तो इनके ऊपर में आधारित है। जो उपनिषद थे उनके ऊपर में आधारित है, कई सारे काव्य ग्रंथ है उनके ऊपर में आधारित हम प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं भारत का, ठीक है। पर किसी एक इंडिविजुअल पर्सन के द्वारा नहीं लिखा गया है, जिसके कारण से हमें कई बार क्या होता है कि अरब जो अरब के जो यात्री थे उनका सहारा लेना पड़ता है कि उन्होंने क्या लिखा भारत के बारे में, हमें उसके थ्रू पढ़कर हमें बताना पड़ता है कि अच्छा इस लेखक ने ये बोला, अरब का ये लेखक था, भारत की बुराई कर रहा है। या फिर हम ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका ई आई सी का भी जो कई सारे अधिकारी रहे, चाहे कई सारे इतिहासकार रहे, ठीक है, तो उनके उनको हम स्रोत के तौर पर यूज़ करते हैं कि इस व्यक्ति ने ये बोला, क्योंकि भारत के अंदर में कोई एक इंडिविजुअल इतिहासकार नहीं निकल कर आया जिसने प्रॉपर हिस्ट्री लिखी, ठीक है, इति आरंभिक हिस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, नॉर्मली वहाँ पर।
चलिए हम यहाँ पे टॉपिक पे आते हैं, चीन का इतिहास लेखन की बात करते हैं। तो चीन का इतिहास लेखन है क्या? तो चीन की इतिहास लेखन की जो शुरुआत है, लगभग माना जाता है कि पहली ईसा पूर्व के अंदर में चीन की इतिहास लेखन की शुरुआत हुई। और चीन का जो आरंभिक केंद्र बिंदु था इतिहास लेखन का, सांस्कृतिक बेस्ड था, ठीक है। उन्होंने अपने सांस्कृतिक पे जोर दिया कि सांस्कृतिक को आधार बनाकर लिखना स्टार्ट किया। और जो इतिहास लेखन का तरीका था, लेखन के अंदर में सबसे ज़्यादा चीज़ किस चीज़ पे फोकस किया गया कि लेखन के अंदर में आम बोलचाल की भाषा का उपयोग किया गया, ठीक है। आम बोलचाल की भाषा जो रेगुलर लोग यूज़ करते हैं उसको वहाँ पे उपयोग में लाया गया। आज के समय में आप हिस्ट्री पढ़ते हो, कई बार होता है कि अजीब वर्ड आ जाते हैं, अचानक से कंफ्यूजन होता है कि यार ये वर्ड का मतलब क्या है। रीज़न ये है कि हिस्ट्री का जो वर्ड है उसी को यूज़ किया जाता है और उसी को यूज़ करने पर ही नंबर मिलते हैं, नॉर्मल सी बात है। पर चीन के इतिहासकारों के द्वारा इस बात का विशेष ध्यान रखा गया कि लोगों तक पहुंच सके, हमारी जो विरासत है, जो हमारी हिस्ट्री है, ठीक है, वो लोगों तक पहुंचे, इसके लिए उन्होंने आम बोलचाल की भाषा को वहाँ पे ज़्यादा महत्व दिया। यहाँ पे एक प्रोफेसर लातूरेत करके आते हैं, ठीक है। इनका यहाँ पे मानना था कि भारत के लोगों से तुलना करते हैं, वो चीन को तुलना करते हुए देखते हैं कि जो चीनी लोग थे वो इतिहास के विषय में उनकी जानकारी कहीं ज़्यादा अधिक थी भारतीय लोगों से। इसका रीज़न एक तो ये मिलता है कि जो चीनी इतिहास था वो आम बोलचाल की भाषा में था, तो हर लोगों तक पहुंच पाना ईजी था। पर आज के समय में भारतीय इतिहास को पढ़ोगे ना तो बहुत डिफिकल्ट हिस्ट्री यूज़ की जाती है, पैटर्न है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, जिसके कारण से हर एक व्यक्ति तक नहीं पहुँच पाता है वो हिस्ट्री, ठीक है, जिसके कारण से हमें बोरिंग भी लगता है, नींद भी आती है, कई तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये रहता है। एक तो प्रोफेसर लातूर यहाँ पे कंपेयर करते हैं भारत और चीन का, जिसमें ये बताते हैं कि चीनी जो लोग हैं वो कहीं ज़्यादा मतलब जागरूक थे अपने इतिहास को लेकर, ठीक है, कई ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट के ऊपर में वो डिबेट करते थे, कई जगह पे वो दिखाते हैं कि किस तरह से वो ज़्यादा मतलब अट्रैक्ट थे अपनी हिस्ट्री को लेकर, पर भारतीय लोग उतनी ज़्यादा चीज़ें पे नहीं थे, ये मानते हैं वहाँ पे। इतिहास लेखन के लिए वो एक नैतिक दायित्व के तौर पर देखते हैं कि जो भी चीनी इतिहासकार आए या फिर जो भी चीनी लोग थे उन्होंने अपनी हिस्ट्री को नैतिक दायित्व माना कि ये मेरी मोरल ड्यूटी है, इसको मुझे करना चाहिए, ये मानकर चले। पर भारत के अंदर में ऐसा देखने के लिए नहीं मिलता है। लेखन का उपयोग जो था, लेखन कला का जो उपयोग, मतलब हिस्ट्री क्या लिख रहे हैं ना, वहाँ पे लेखन कला को तो हम बढ़ावा दे रहे हैं ना, लिखना मतलब क्या, लेखन कला को बढ़ावा देना, रिटर्न को बढ़ावा देना। तो वहाँ पर लेखन कला को कई तरह से उपयोग किया जाता था। अगर मान लो कोई अच्छा व्यक्ति है तो उसको अच्छा व्यक्ति को प्रोत्साहित करने के लिए, अप्रिसिएट करने के लिए भी, उसको मोटिवेट करने के लिए भी वहाँ पे लेखन कला का उपयोग किया जाने लगा। वहीं पर अगर कोई व्यक्ति खराब है, ठीक है, कोई व्यक्ति खराब है तो उसको धमकी देने के लिए, उसको डराने के लिए, उसका सही तरीके से उसको सुधारने के लिए भी वहाँ पे हिस्ट्री का उपयोग किया जाने लगा, लेखन कला का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। हिस्ट्री का तो उपयोग नहीं कह सकते हम, लेखन कला का उपयोग कह सकते हैं, क्योंकि इतिहास लेखन यहाँ पे लिखा जा रहा है ना इतिहास, तो वहाँ पे किस तरह से लिखा गया, क्या स्रोत बनकर लिखा गया, वो यहाँ पर हम बात करते हैं। तो प्रोफेसर लातूर बताते हैं कि इतिहास लेखन का शुरुआत किस प्रकार से रहा चीन के अंदर में, किस तरह से लोगों जागरूक थे अपने इतिहास को लेकर, वो यहाँ पर बताते हैं, ठीक है। अगला यहाँ पे जो इतिहासकार आता है सुमा यशेन करके आते हैं। एक रिक्वेस्ट और करूंगा आपको दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट हो चुका है, इतना मैं करवा चुका हूँ आपको।
कई सारे जो नाम होंगे वो चीनी नाम है, तो मुझे बोलने में शायद दिक्कत भी होगा, तो आप एक बार अपने बुक से ज़रूर देखिएगा जिससे आपको चीज़ें क्लियर हों, ठीक है, अगर कहीं पे कुछ कन्फ्यूजन होता है तो। सुमा यशेन करके यहाँ पे एक नाम आती है, ये भी इतिहासकार है, ये मेल है फीमेल है ये मुझे आइडिया नहीं है, एक बार जरूर देख लेना क्योंकि मैंने बुक से आपके लिया है सारे नाम, तो मुझे आइडिया नहीं है सच कहूँ तो। यहाँ पे मतलब ये माना जाता है कि चीनी इतिहास लेखन का जनक के तौर पर इनको देखा गया, ये मेल ही है, नॉर्मल सी बात है, इनको जनक के तौर पर देखा गया चीनी इतिहास लेखन के। चीनी इतिहास के लेखन के जनक क्यों माना गया? क्योंकि इन्होंने युवा अवस्था में ही, जब वो यंग थे तभी उन्होंने इतिहास लेखन पे जोर दिया, वहां से लिखना स्टार्ट किया। कई सारे जो चीनी ग्रंथ थे उनको, प्राचीन जो चीनी ग्रंथ थे उनको कंठस्थ था, मतलब एकदम रटा हुआ था, गले में एकदम फंसा हुआ था, ऐसा कह सकते हो। वो जब खोले मुंह तब वो बोल सकते थे, इस तरह से उनकी चीज़ें थी, ठीक है। हंड्रेड ईसा पूर्व के अंदर में देखा गया, सौ ईसा पूर्व के अंदर में, कि उनकी एक पुस्तक थी, नाम था उसका ये सी ची, ठीक है। उनका पुस्तक का नाम क्या था? ये सी ची, ठीक है, इस तरह से करके नाम था, चाइनीज नाम था ये सी ची, जिसका नाम इस जिसका मतलब होता है इतिहासकारों के रिकॉर्ड, ठीक है। उसकी उन्होंने रचना करी थी, जिसका मतलब ही होता है ये सी ची का मतलब इतिहासकारों का रिकॉर्ड, जिसके अंदर में अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा क्या क्या चीज़ें बोली गई, किस तरह की चीज़ें थीं, क्या उनका मानना था, वो सारा कुछ उसके अंदर में विस्तृत जानकारी दी गई, ठीक है। और ये नामक पुस्तक की रचना किसने करी थी? सुमा यशेन ने किया था, सुमा यशेन ने किया था। उनके पुस्तक का नाम क्या था? ये सी चेन करके इनकी पुस्तक का नाम था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, आगे में आता है तेओ शुआन करके, यहाँ पे अगला इतिहासकार आता है, ठीक है, तेओ शुआन करके, ये भी एक चीनी इतिहासकार थे। इनके द्वारा कई सारी किताबें भी लिखी गई, जो नीचे यहाँ पे आ जाता है सी ची करके, हान ची करके, तुंग कान करके, ठीक है। तुंग कान करके एक ना उनका वंश भी था वहाँ पे चीन के अंदर में, उनके बारे में भी यहाँ पे जिक्र किया गया है, तुंग वंश जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग समय के हिसाब से अलग अलग किताबें भी लिखी गई तेओ शुआन के द्वारा। जो यहाँ पे आप बात करो तेओ शुआन की, तो ये यहाँ पे तेओ शुआन थे, वो मौखिक परंपराओं पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे, ठीक है। वो दंत कथाओं, मौखिक परंपरा, जो मौखिक इतिहास लेखन के बारे में भी मैं एक और वीडियो बनाऊंगा अभी, तो वहाँ पे मौखिक इतिहास लेखन के बारे में भी डिस्कस करूंगा। तो जो तेओ शुआन करके थे यहाँ पे इतिहासकार, इन्होंने मौखिक परंपराओं के ऊपर में जोर दिया, ठीक है। मौखिक परंपरा कौन सी होती है? जो मुंह से बोली गई, जैसे कथा होता है, हम जैसे सुनाते हैं ना किसी को स्टोरी कि एक राजा था, एक रानी थी, उन्होंने ऐसे ऐसे चीज़ें करी, तो वो क्या लिखित में कहीं पे है नहीं, ठीक है। वो एक मौखिक परंपरा को उन्होंने जोर दिया, ठीक है। दंत कथाएं, दंत कथाएं जो किस्से कहानियाँ होती हैं उसके ऊपर में जोर दिया, उसके आधारित उन्होंने चीज़ों को बताने का स्टार्ट किया, ठीक है। किसने? तो तो शुआन ने यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं। इस समय जो चीन का जो केंद्र बिंदु था वो शासन की स्थापना हो चुकी थी। केंद्र बिंदु शासन को मानकर, जो राजा था, राजा का शासन चल रहा था, जो भी शासन व्यवस्था था, शासन व्यवस्था को यहाँ पे केंद्र बिंदु मानकर इतिहास लिखा जाने लगा था, ठीक है। यहाँ पे शासन को मेन माना गया। इनके द्वारा कई सारी पुस्तकों की रचना की गई, जिसमें सिंह ची, हान ची और तुंग कान करके ये पुस्तकें आती हैं, ठीक है। आगे मैं बात करूँ यहाँ पर तो सी जी समा, सी जी समा चियन करके यहाँ पे एक और इतिहासकार आते हैं, सी जी समा चियन, ठीक है। इनके द्वारा समाचियन दस्तावेज करके एक पुस्तक लिखी गई, ठीक है, जिसका मेन अगर मोटिव देखोगे तो पूर्व आधुनिक काल का जो इतिहासकार थे, ठीक है, उनके बारे में डिस्कस किया गया कि कौन-कौन से इतिहासकार रहे पूर्व आधुनिक काल के अंदर में, ठीक है। और ये समाचीन दस्तावेज करके माना गया, समाचीन दस्तावेज करके इनको जाना गया, इसको नाम से जाना गया। इसके अंदर में हान वंश, जो हान वंश था चीन का सबसे प्रसिद्ध वंश रहा, हान वंश के बारे में जिक्र किया गया कि हान वंश किस प्रकार का है, ठीक है। हान वंश से अलग हटकर, ठीक है, राजनीतिक पद्धति जो दस्तावेज था उससे अलग हटकर लिखने का प्रयास किया गया, ठीक है। ये नहीं था कि वंशों पर आधारित, इससे पहले जो चीज़ें थी वो वंशों पर आधारित इतिहास लेखन होता था, ठीक है। इन्होंने पर क्या किया कि वंशों से हटकर थोड़ा अलग चीज़ों को पेश करने की कोशिश करी, अलग चीज़ें रखने की कोशिश करी, यहाँ पर ये माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे फिर एक और आते हैं लियू ची ची करके आते हैं, एक और यहाँ पर इतिहासकार आते हैं, ठीक है, लियू ची, लियू ची ची, ठीक है, ऐसे करके इनका नाम है लियू ची ची करके ये, ठीक है। ये एक और हिस्ट्री की बुक लिखते हैं जिनका नाम होता है genre ladies, genre ladies on history, history री करके इसका नाम होता है, ठीक है। ये पहले इतिहासकार होते हैं जिन्होंने इसकी रचना करी थी, ठीक है। इसके अंदर में तुंग वंश का जो तुंग वंश था उसके, उसके बारे में विशेष जानकारी रखी गई थी, ठीक है। इतिहासकार नाम, इतिहासकार का नाम क्या है, लियू ची, लियू ची ची करके, लियू ची ची करके नाम है दोस्तों, थोड़ा सा अजीब अजीब नाम है, ठीक है, तो आप समझने की कोशिश कीजिएगा जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो। एक स्टूडेंट है हिमांशु करके, उसने मुझे स्पेशली कई बार कमेंट करके बोला कि सर जो नाम होते हैं ना इतिहासकारों के वो आप सही से लिखा करो, ठीक है, जिससे मुझे समझ में आए, ठीक है, मैं अच्छे से नंबर ला सकूँ। और उसके कमेंट के बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो रियली मैं अगर सच कहूँ तो मैं वीडियो को नहीं बनाने वाला था, बट कई सारे स्टूडेंट्स को ज़रूरत थी इस वीडियो की और इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है चीन का इतिहास लेकर, इसके कारण से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और इसमें जितने भी मैं पॉइंट्स आपको समझा रहा हूँ ना, ये पांच मैंने अलग अलग इतिहासकारों को लिया है, ये उतना है जिससे आपको टॉपिक समझ में आए कि टॉपिक कह क्या रहा है, ठीक है। इन सभी पॉइंट्स के अंदर में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो लास्ट वाला आएगा, हमारा पांचवा पॉइंट, ठीक है, उसको हम ध्यान से पढ़ेंगे, बाकी नॉर्मली है। और आपके बुक में और भी इतिहासकारों के बारे में वर्णन किया गया है, अगर आप पढ़ रहे हो तो उसको थोड़ा सा टाइम दोगे तो और भी अच्छे से समझोगे। जो यहाँ पे मेन मेन थे वो मैंने यहाँ पे उठाकर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक इतिहासकार आते हैं लियू ची ची करके, ठीक है, जो उनके द्वारा एक पुस्तक लिखी जाती है जिसका नाम होता है जेनेर लेडीज ऑन हिस्ट्री, ऐसा करके लिखा जाता है, जिसके अंदर में रिह तुंग वंश का जो पूरा शासन काल था तुंग वंश का, उसके बारे में चर्चा की गई, उसके बारे में बताया गया। ये पहले इतिहासकार थे जिसके जिसके थ्रू आलोचना की गई कई सारी चीज़ों को, जो भी इतिहास लेखन था, चीनी पद्धति थी, तुंग वंश के ऊपर में जो भी चीज़ें लिखी गई थी उसकी ये आलोचना करते हैं, खुलकर यहाँ पे आलोचना करना स्टार्ट करते हैं।
अगला यहाँ पे आ जाता है कन्फ्यूशियसवाद का, यहाँ पे जिक्र आता है, ठीक है। कन्फ्यूशियसवाद ये एक टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अक्सर ये वाला टॉपिक एग्जाम में अलग से भी इंडिविजुअली भी पूछा जाता है या टिप्पणी बेस पे आ जाता है, ठीक है, कि कन्फ्यूशियसवाद क्या है, ठीक है। तो अगर आपको पता है कि ये होता क्या तो कमेंट करके बताएं, नहीं पता है तो वीडियो को देखते हैं आगे जिससे आपको समझ में आए। देखो यहाँ पे हम जब बात करते हैं कन्फ्यूशियसवाद का होता क्या है, तो एक पारंपरिक इतिहास लेखन था, ठीक है, एक प्रकार का, ठीक है, जिसके अंदर में मानवतावाद को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। जो ह्यूमैनिटी थी ना, मानवतावाद, ठीक है, उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। मानवतावाद के ऊपर में विशेष ध्यान दिया गया। इतिहास का मुख्य केंद्र बिंदु यहाँ पर मनुष्य को माना गया, ठीक है, कि मनुष्य क्या है, केंद्र बिंदु है इतिहास लेखन के अंदर में, ये मानकर चला गया। इससे पहले के जो इतिहास लेखन थे ना, वो राजवंशों के ऊपर में डिपेंड थे, कई सारे युद्धों पे डिपेंड थे, वहाँ की प्रशासन व्यवस्था पे डिपेंड था। पर कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में मानवतावाद, जहाँ पे ह्यूमैनिटी की बात करते हैं, ठीक है, पूरी हिस्ट्री मनुष्य के ऊपर में निर्भर थी, ठीक है, यहाँ पे ये माना गया। कुछ भी चीज़ अगर हो रही है, कुछ भी घटना, कोई भी घटना घट रही है, तो वहाँ पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसका रोल होगा, मनुष्य का होगा, इंसान का होगा। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, घटना घट रही है ना, यहाँ पे वीडियो बन रही है, तो कौन कर रहा है, एक ही मनुष्य, मनुष्य कर रहा है। यहाँ पे किसी भी तरह का देवी शक्ति या फिर भगवान का कोई रोल नहीं है, ठीक है। वो बात अलग है कि हम कहते हैं कि आज मैं जीवित हूँ, आपके लिए हूँ, जीवित हूँ तो भगवान का ही देन है, ठीक है, सांस ले रहा हूँ भगवान की देन है। पर यहाँ पे कन्फ्यूशियस बात के अंदर में ये कहा गया कि कोई भी घटना अगर घट रही है तो वहाँ पे मेन जो पावर है वो मनुष्य के हाथ में, वो मनुष्य के द्वारा घट रही है, ना कि कोई ईश्वर या देवी शक्ति उसको केंद्र बिंदु माना जा सकता है। यहाँ पे साथ साथ में जो अध्ययन था, अध्ययन का केंद्र बिंदु के तौर पर मनुष्य को माना गया, प्रमुख केंद्र बिंदु के तौर पर मनुष्य को देखा गया, ठीक है। समाज कल्याण और समाज में जो व्यवस्था को बनाए रखने के लिए नैतिकता की आवश्यकता के ऊपर में जोर दिया गया कि जो नैतिक बिंदु है वो जरूरी है समाज के कल्याण के लिए, इसके बारे में यहाँ पे बात किया गया कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में। दोस्तों आई होप सो आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, चीन का इतिहास लेखन। अगर नहीं आता है, ठीक है, कमेंट कर लीजिए, मैं आपको दोबारा से एक बार ट्राई करूंगा समझाने का। अगर फिर भी नहीं आता है तो आप कमेंट कीजिए, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मैं डाल दूंगा कमेंट बॉक्स के अंदर में, जहां से आप डायरेक्टली व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और वहां से बहुत सारा बेनिफिट आपको मिल सकता है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. अगर आपके पास कोई सजेशन है मेरे लिए तो सब कमेंट करके सजेशन दे सकते हैं। एंड एक रिक्वेस्ट और रहेगा आप सभी Students के कि अगर आपको वीडियो वैल्यूबल लग रही है, आपको वीडियो हेल्प कर रही है आपके लिए, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाएं। तो friends, thank you so much, bye bye, take care, all the best.